Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सबकी प्रेगनेंसी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज की video उन महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है जिनका आठवां महीना स्टार्ट है। तो घर के जो दादी नानी होती है ना, जब आठवां महीना स्टार्ट हो जाता है, डिलीवरी में एक महीना रह जाता है, तो आपको देखने के ढंग, मतलब आपको देखकर आपके काम करने के ढंग को, आपको खाने पीने के ढंग को देख के आइडिया लगा लेते हैं कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है या baby Boy को, क्योंकि उन्हें बहुत सारी ओल्ड वाइफ का एक्सपीरियंस रहता है, बहुत महिलाओं से सुना होते हैं लक्षण, वही आपसे शेयर करती हैं और कईयों के केस में सटीक हो जाता है ये। मेरे केस में तो ये सटीक थे लक्षण जो कि मेरी मदर इन लॉ ने मेरे से शेयर किए थे। हंड्रेड एंड टेन परसेंट सारे लक्षण जो उन्होंने बताए थे वो सारे लक्षण मेरे केस में थे और मेरे baby Boy हुआ है। और बहुत सारी ऐसी महिलाओं में देखे गए हैं लक्षण, उन्हें baby Boy हुआ है। मेरी देखिए video ये बनाने का पर्पज़ सिर्फ इतना है कि जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा जानने की क्रेविंग होती है ना कि मेरे क्या होगा, बेबी गर्ल या baby Boy, सिर्फ उनके लिए video है कि उनकी जान, जितने भी अंदर की उत्तेजना होती है जानने की ना, उनकी उत्तेजना को मैं कम कर सकूं और उनकी उत्तेजना ना बढ़े, सिर्फ इसलिए ये मैं video शूट कर रही हूँ। मेरी ये video ना लिंग में भेदभाव करने के ऊपर बिल्कुल भी नहीं है, ना ही मैं इस चीज़ को बढ़ावा देती हूँ। सिर्फ इस video के थ्रू आपसे अपना personal experience शेयर कर रही हूँ और कुछ नहीं। तो जब मेरा आठवां महीना स्टार्ट हुआ था ना, तो मैं सारा काम बहुत जल्दी से कर लेती थी, जैसे प्रेगनेंसी से पहले ना वैसे प्रेगनेंसी के बाद, क्योंकि क्या होता है उस टाइम पे पेट बहुत ज़्यादा बाहर आ जाता है, हमें पोछा लगाने में बहुत प्रॉब्लम होती है, कपड़े धोने में भी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि देखिए वेट गेन तो बॉडी का होता ही होता है, साथ में पेट का बाहर भी होता है, जिससे बैक पेन हो जाता है, है ना, तो काम करने में प्रॉब्लम होती है। बट अगर आप नॉर्मली काम कर रहे हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई थकान नहीं है, थकान इन द सेंस कि हमेशा आप थके थके फील नहीं करते, थोड़ी बहुत तो थकान जब आठवां नौ महीना स्टार्ट होता है ना तो होती है, बट ज़्यादा थकान ना हो, आपको एक्टिव रहो काम में, आलसपना नहीं है आपके अंदर, जैसे जिसे आलसपना बोलते हैं ना, वो आलसपना अगर बिल्कुल भी नहीं है आप में, तो उन महिलाओं को बोला जाता है कि उनको baby Boy होता है, एक्टिव अगर हैं तो। बहुत सारी महिलाओं के केस में ये लक्षण सटीक है, मेरे केस में भी सटीक था, तो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। दूसरा लक्षण, जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा, देखिए जब आठवां महीना स्टार्ट होता है ना, तो क्या होता है, बच्चा हमारा बड़ा हो जाता है, हमें भूख लगती है उसी हिसाब से, क्योंकि बच्चा ग्रो होता है, ठीक है, बच्चा ग्रो हो रहा है तो हमारे भूख की भी क्वांटिटी बढ़ जाती है और हम आ, कभी मीठा, कभी नमकीन, कभी चटपटा खाते हैं, है ना। लेकिन ये बोला जाता है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है खट्टा की, स्पाइसी की, तीखे की, तो आपको baby Boy होता है। वहीं अगर आपको मीठे की क्रेविंग होती है आठवें महीने के दौर में, नौवें महीने के दौर में, तो आपको बेबी गर्ल होती है। तो मेरे केस में तो ये मेरे लक्षण मेरे साथ सटीक था, मुझे ज़्यादा स्पाइसी और तीखा पसंद था और मैं खाती थी, बट ज़्यादा आप मत खाइएगा क्योंकि इससे ना एसिडिटी हो जाती है, कब्ज की प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे फिर क्या होगा ना, baby के लिए नुकसान है। तो अगर इस चीज़ मन भी करता है ना आपका खाने का, तो थोड़ा सा टेस्ट कर लो और घर में ही बना के खा लो, क्योंकि बाहर की चीज़ों में ना बहुत ज़्यादा मसालेदार चटक भटक बनाते हैं, जिससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है एसिडिटी की, कब्ज की, और जलन होने का भी डर रहता है। तो जितना हो सके अवॉइड करो। बट क्रेविंग इतनी होती है ना कि बस मिल जाए और हम खा लें। मेरे केस में तो ऐसा बहुत हुआ था, आपके केस में हुआ है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपके केस में ऐसा हुआ है कि बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है स्पाइसी तीखा खाने की। मुझे तो बहुत थी और मुझे baby Boy हुआ। तीसरा लक्षण बोला जाता है अल्ट्रासाउंड की। देखिए आठवें महीने जब ख़त्म होने वाला होता है ना तो अल्ट्रासाउंड होता है, हमारा लास्ट सेमेस्टर का अल्ट्रासाउंड होता है। तो बोला जाता है अगर उसमें baby की एच आर वन फोर्टी से कम आती है, 140 से अगर अबव आती है तो उनको बोला जाता है बेबी गर्ल होती है, अगर 140 से कम है तो उनको baby Boy होता है। बट मेरे केस में ना 156 गई थी एफ एच आर और मुझे baby Boy हुआ। मेरे तीनों ही अल्ट्रासाउंड में 157, 163, 159 ऐसे गई एफ एच आर और मुझे baby Boy आया। तो ये लक्षण मेरे केस में सटीक नहीं है, बट बहुत सारी ऐसी ओल्ड वाइफ चली आ रही हैं कि 140 से अगर अबव जाती है तो उनको बेबी गर्ल होती है, उससे कम जाती है उन्हें baby Boy होता है। बट मेरे केस में अबव ही गई और मुझे baby Boy हुआ है। तो आपके केस में देखिए क्या होगा ये आपको आफ्टर डिलीवरी पता लगेगा। बस मैं तो अपने आप से सिम्टम शेयर कर रही हूँ। फोर्थ सिम्टम बोला जाता है आपको आठवां महीना स्टार्ट हो चुका है, फेस पे डलनेस है, फेस आपका उतरा उतरा लगता है, कोई भी देख के बोल देता है कि आप सैड क्यों हो, उतरा उतरा मुंह क्यों लग रहा है, मूड में स्विचिंग ऑफ ज़्यादा है कि कभी आप सैड हो गए, कभी आप बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गए, आपके मन की चीज़ भी हो रही होती है बट फिर भी आपको लगता है कि आप दुखी हो या बिना वजह आप खुश हो जाते हो, है ना, क्योंकि उस टाइम पे हार्मोन हमारे चेंज हो रहे होते हैं बहुत ज़्यादा, तो ना मूड की स्विचिंग ऑफ बहुत रहती है। मेरे टाइम पे तो बहुत थी। तो उन महिलाओं को बोला जाता है चिड़चिड़ापन ज़्यादा आ जाना, उनको baby Boy होता है। मेरे केस में बहुत था ये कि मेरा फेस बहुत उतर गया था, फेस डल हो गया था, इवन मेरे फेस पे छाइयाँ हो गई थी और मुझे baby Boy हुआ। मेरे फेस को देख के स्टार्टिंग से मेरी सास ने बोला था कि तेरे लड़का होगा, और उनकी बात ये जुबान की सच हुई, मेरे बेटा ही हुआ। तो मैं ये आपसे लक्षण शेयर कर रही हूँ। ऐसी बहुत सारी महिलाओं को मैंने देखा है जिनके फेस पे बहुत ज़्यादा छाइयाँ हो जाती हैं, फेस उतर जाता है, उनको baby Boy होता है। तो ये लक्षण कहीं ना कहीं मेरे केस में सटीक था। चौथा लक्षण है, देखिए जब ना आठवां महीना स्टार्ट होता है तो ना क्या होता है कि ना बहुत ज़्यादा हम क्या ना जैसे उठते हैं बैठते हैं तो हमारे ना बैक में बहुत ज़्यादा पेन होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अब इसका साइंटिफिक रीज़न होता है कि हमारे जो पेट का जो देखिए भार है वो कहाँ जाएगा, हमारे बैक पे जाएगा, पेट हमारा आगे की ओर है तो बैक पेन होता है। बट ऐसी ओल्ड वाइफ का कहना है कि अगर किसी के पेड़ों में दर्द हो रहा है तो उनको बोला जाता है उनको बेबी गर्ल होती है, और जिनके बैक पेन में प्रॉब्लम होती है कि बैक पेन हो रहा है उनको baby Boy होता है। तो ये लक्षण मेरे केस में सटीक था। जैसे मैं ज़्यादा कपड़े धो लेती थी या काफ़ी टाइम मैं किचन में खड़ी हूँ, और जैसे किचन में कई बार क्या होता था ना कि कुछ स्पाइसी बनाना हो, क्योंकि मैं बाहर का बहुत कम खाती थी, घर में ही बना के खाती थी, तो थोड़े टाइम मैं खड़ी रह जाती थी ना तो मेरे बहुत ज़्यादा बैक पेन हो जाती थी। तो मैं क्या करती थी, गर्म करके तेल अपनी मम्मी से लगवाती थी, तो मुझे थोड़ा सा बेटर फील होता था। तो कहते हैं अगर बैक पेन की प्रॉब्लम है तो उन महिलाओं को baby Boy होता है। ये लक्षण मेरे केस में सटीक था। आठवां महीना जब लगता है और ये लक्षण अगर आपके केस में आपको नज़र आता है कि पैरों में बहुत ज़्यादा ऐठन यानी कि नस पे नस चढ़ जाती है ना, मेरे केस में तो बहुत हुआ है दोनों प्रेगनेंसी में। ये लक्षण तो मेरे साथ सटीक था कि मेरे अभी ये नहीं होता, मेरे कभी भी प्रेगनेंसी से पहले नहीं हुआ, प्रेगनेंसी के दौरान ही दोनों ही केस में हुआ है कि मेरे पैर की नस बहुत चढ़ जाती थी प्रेगनेंसी के, जब मैं प्रेग्नेंट थी। और जब चढ़ती थी इतनी बुरी चढ़ती थी, मेरे इतना पेन होता था बहुत ज़्यादा, मैं कई बार तो रात में रोने भी लगी हूँ, इतनी बुरी तरह नस चढ़ती थी। तो मेरी सास बोलती थी अगर तेरे ऐसे नस चढ़ रही है ना, तुझे बड़े बेटे के टाइम पर भी है और छोटे बेटे के टाइम पर भी है, देखो तेरे बेटा ही होगा। जब मैं सेकंड टाइम प्रेग्नेंट थी तो मैंने कहा क्या पता फर्स्ट टाइम में कोई प्रॉब्लम हो मेरे तब भी ऐसा हो, बट ऐसा नहीं है। मैंने डॉक्टर से भी पूछा था कि अगर ये कोई प्रॉब्लम है, मेरे नस बहुत चढ़ती है, तो डॉक्टर ने बोला ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कई बार हार्मोन्स के कारण ऐसा हो जाता है। बहुत ज़्यादा मेरे पेन होता था जब नस चढ़ती थी ना, तो बस मम्मी मेरे अच्छे से मसाज करते थे, फिर मुझे जाके रिलैक्स होता था और मैं फिर सोती थी। तो अगर ये आपको प्रॉब्लम है तो आपके पक्का लड़का ही होगा, क्योंकि मेरे केस में दोनों ही केस में लक्षण सटीक था, बट आपके केस में ज़रूरी नहीं है कि ये आपके केस में सटीक हो, ये तो आपको आफ्टर डिलीवरी पता लगेगा। और बोला जाता है जिन महिलाओं को जैसे आठवां महीना स्टार्ट हो गया आपका और बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी है, बालों में हेयर फॉल नहीं हो रहा है, तो आपको baby Boy होगा। स्तनों के आकार से भी बताया जाता है कि बेबी गर्ल होगा या baby Boy. जिन महिलाओं का आठवां महीना चल रहा है या आठवां महीना स्टार्ट हुआ है या ख़त्म होने वाला है, अगर आपका लेफ्ट वाला स्तन राइट वाले से बड़ा है तो उन महिलाओं को बोला जाता है उनको baby Boy होता है। देखिए स्तन में भारीपन लगना और उससे राइट वाले से बड़ा लगना, तो ये कुछ सिम्टम होते हैं baby Boy होने के। कई महिलाओं के साथ ही सटीक बैठा है लक्षण, मेरे दोनों ही केस में सटीक था, तो मुझे इस लक्षण पर भी बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है। कहा जाता है जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी के टाइम में पैरों में स्वेलिंग हो जाती है, पैर सूज जाते हैं, उनको बेबी गर्ल होती है। और जिनको स्वेलिंग नहीं होती है, पैर में दर्द नहीं है और उन्हें कोई सूजन नहीं है, तो उन महिलाओं को बोला जाता है उनको baby Boy होता है। अगर आपका सिर्फ वेट गेन पेट पर है, बॉडी आपकी नॉर्मल जैसे प्रेगनेंसी से पहले है वैसी प्रेगनेंसी के बाद है, तब भी एक ये साइन है, ये सिम्टम है कि उनको baby Boy होता है। वहीं इसका ऑपोजिट अगर वेट गेन पेट पर भी है, बॉडी भी आपकी पहले से आप मोटा मोटा मतलब लग रहा हो आपको कि मेरा पहले से शरीर फूल गया है और पहले से आप थोड़े से मोटे हो गए हो, तो उन महिलाओं को बोला जाता है कि उनको बेबी गर्ल होती है। देखिए वेट गेन तो थोड़ा बहुत तो होता ही है प्रेगनेंसी में, बट वेट गेन ना सिर्फ मतलब पेट का ही ज़्यादा हो, है हाथ पैर जैसे फेस आपका वैसे ही रहेगा और जैसे आप प्रेगनेंसी से पहले लगते थे फेस वैसे ही लगेगा, फेस में भारीपन ना हो और शरीर आपका वैसे ही रहता है, खाली पेट का आकार हो, तो उन महिलाओं को ये साइन बोला जाता है कि उनको जाता है बेबी बॉय में। तो मेरे केस में दोनों ही केस में ऐसे ही, मेरे दोनों केस में ऐसे ही था कि मैं पतली थी और मैं पतली ही रही, सिर्फ वेट गेन पेट का ही था। तो ये लक्षण भी मेरे केस में सटीक था। तो मैंने आपसे आज आठ लक्षण शेयर करे हैं। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें, उससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो अब ज़रूरी नहीं है ये केस जो मेरे साथ सिम्टम हुए हैं वो आपके केस में सटीक हों, सभी के हार्मोन्स अलग होते हैं। तो इंजॉय, टेक केयर।